आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कैनवा में ai voice कैसे जनरेट करेंगे। अभी तक आपने बहुत सारे अलग अलग वेबसाइट का यूज़ किया होगा, जैसे कि elevenlabs हो गया, नाराकिट हो गया, इस तरह की बहुत सारी वेबसाइट है जिसका आपने इस्तेमाल किया होगा। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैनवा का इस्तेमाल करके कैसे ai voice को जनरेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये यहाँ पर मैंने इसको मर्फ ए आई करके है, इसको मैंने यहाँ से ओपन करके रखा हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कैनवा के अंदर ही यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं डी I D का भी ऑप्शन है और यहाँ पर और भी बहुत सारे यहाँ पर एप्लीकेशन है। तो इसमें से एक यहाँ पर आप देख सकते हैं मर्फ ए आई करके है। तो इसी एप्लीकेशन की मदद से यहाँ पर ai voice को हम जनरेट करेंगे और इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ये जो ऑप्शन है यहाँ पर कैसे आएगा। जब आप कैनवा को फर्स्ट टाइम यूज़ करोगे या फिर जब आप कैनवा को इस्तेमाल करोगे तो यहाँ पर ये सारे ऑप्शन जो नीचे है, ये एप्लीकेशन के ये वाले ऑप्शन आपको नहीं दिखेंगे। आपको सिर्फ इतना दिखेगा जैसे कि ये डिज़ाइन हो गया, डिज़ाइन से लेके यहाँ ये जो बल्क क्रिएट करके इतना ही दिखेगा। ये सारे नीचे जो एप्लीकेशन वाले ऑप्शन है ये आपको नहीं दिखेंगे। तो यहाँ पर मर्फ ए आई जो मैंने ऑप्शन यहाँ पर ऐड किया है वो कैसे किया है ये भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, ai voice को जनरेट करेंगे ताकि आपको पता चले कि किस तरह से यहाँ से आपको ai voice को जनरेट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको मर्फ ए आई पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर लैंग्वेज का ऑप्शन आएगा, यहाँ से कोई एक लैंग्वेज को आपको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारी लैंग्वेज है, जैसे कि इंग्लिश हो गया, इंग्लिश यूके हो गया, और यहाँ पर नीचे की तरफ जाएंगे तो फ्रेंच हो गया, जर्मन हो गया, इस तरह की बहुत सारी लैंग्वेज यहाँ पर आपको मिल जाएगी। तो इसमें से आप हिंदी को भी ले सकते हैं या फिर यहाँ पर आप सिंपली इंडिया करके जो है ये इंग्लिश वाला ऑप्शन ये भी ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग-अलग यहाँ पर बहुत सारे वॉइस आर्टिस्ट आ जाएंगे, जैसे कि यहाँ पर आप ध्रुव देख सकते हैं, मीरा हो गया, कुशाल हो गया, काव्या हो गया। तो यहाँ पर चार यहाँ पर आपको जो है वॉइस देखने को मिल जाएंगे। ये चारों वॉइस में आप ai voice को जनरेट कर सकते हैं। इसके बाद किसी एक को आप सिलेक्ट कर लेंगे, जैसे कि ये फर्स्ट वाला है, इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर पहले वॉइस जनरेट किया था, इसीलिए यहाँ पर जो है ये टेक्स्ट यहाँ पर आ चुका है। अगर यहाँ पर मैं इसको डिलीट करूँगा तो मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से आपको टेक्स्ट को ऐड करना है। जैसे कि एक यहाँ पर मैंने चैट जी टी पी पे एक स्टोरी मैंने यहाँ पर क्रिएट किया था, तो इसी का एक मैं फर्स्ट वाला जो पार्ट है उसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे। सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पर स्पीड का है, दूसरा यहाँ पर आप देख सकते हैं स्पीच का है। अगर आपको स्पीड को कम ज़्यादा करना है तो यहाँ से आप कर सकते हैं, पिच को अगर आपको लो या हाई करना है तो यहाँ से आप कर सकते हैं। इसके बाद फाइनली यहाँ पर आपको क्लिक करना है ताकि ai voice को आप जनरेट कर सको। तो मैं यहाँ पर सिंपली इसको क्लिक कर रहा हूँ और अभी ये ai voice जो है वो जनरेट हो जाएगा। ai voice यहाँ पर जनरेट हो चुका है, तो चलिए इसको प्ले करके एक बार देख लेते हैं।
एक दूर की दुनिया में एक जादुई जंगल था जहां अनोखे और अद्भुत जीव रहते थे। मिली हमारे छोटे नायक मैक्स से, जो पहली बार आए इस जादुई दुनिया में कदम रखते हैं। जुड़िए उनके साथ जब वो इस प्राकृतिक दुनिया में पहली बार कदम रखते हैं।
और इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ai voice तो जनरेट हो चुका है। अब इसको आप एक्सपोर्ट कैसे करोगे, डाउनलोड कैसे करोगे, तो इसके लिए आपको यहाँ पर ऐड टू डिज़ाइन पर क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं वॉइस यहाँ पर आ चुका है। इसके बाद ये जो पेज है इसको आप थोड़ा सा ऐसा बड़ा कर दीजिए ताकि जो वॉइस है वो भी इसके साथ पेज के साथ बड़ा हो जाए। अगर इसको आप ऐसे रहने देंगे तो वॉइस पूरी तरीके से आएगा नहीं, मतलब कि ये 18 सेकंड का है लेकिन 9 सेकंड का ही एक्सपोर्ट होने के टाइम पर ये आपको सुनाई देगा। तो आपको क्या करना है, ये जो पेज है इसको आपको इस तरह से बड़ा करना है। फिर ये जो पेज है इसको आप थोड़ा सा छोटा कर दीजिए, जहाँ तक आपका ai voice है वहाँ तक इसको छोटा कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पर आपको जाना है शेयर पर। शेयर पर जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। और इसके बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे अलग अलग ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि एम पी फोर हो गया, जे पी जी हो गया। तो आपको क्या करना है, एम पी फोर को सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक करना है। डाउनलोड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। फिर इसको एम पी थ्री में कैसे कन्वर्ट करना है ये भी मैं आपको बता दूंगा, क्योंकि आप जब ai voice का इस्तेमाल करोगे वीडियो एडिटिंग के लिए तो आपको एम पी फोर की नहीं एम पी थ्री की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी ये जो फाइल है, ये जो वीडियो है यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पर आप ऊपर की तरफ देख सकते हैं। तो आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पर जाना है डाउनलोड पर, और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है अभी वीडियो फॉर्मेट में पूरा यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसको मैं अगर ओपन करूँगा तो ये इस तरह से वीडियो फॉर्मेट में ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वीडियो फॉर्मेट है, ठीक है, ये ऑडियो में नहीं है। तो इसको मैं राइट क्लिक करके एक बार आपको दिखा भी देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं एम पी फोर में, मतलब कि ये वीडियो फॉर्मेट में। अब इसको आपको क्या करना है, एम पी थ्री में कन्वर्ट करना है। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर जाएंगे व्यू पे। व्यू पे जाने के बाद यहाँ पर आपको फाइल एक्सटेंशन पे क्लिक करना है। आप जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं पीछे एम पी फोर लिखा हुआ है। इसके बाद आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं एम पी फोर लिखा हुआ है। इसको आपको हटा के एम पी थ्री करना है और इसको एक बार यहाँ से आपको यस कर देना है। और जैसे आप यहाँ पर यस करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं वीडियो जो फाइल था वो एम पी थ्री में कन्वर्ट हो चुका है और यहाँ पर ये जो ऑडियो फाइल है वो आपके सामने आ चुका है। तो इसी तरह से आपको कन्वर्ट करना है। इसके लिए कोई भी आपको कन्वर्टर का इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कोई भी ऑनलाइन एप्लीकेशन या ऑफलाइन आप किसी भी तरह से कोई भी सॉफ्टवेयर की आपको मदद लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो बहुत ही सिंपल ट्रिक है एम पी फोर को एम पी थ्री में कन्वर्ट करने के लिए। सिर्फ आपको नॉलेज होना चाहिए और इसीलिए मैं इस वीडियो में आपको कुछ कुछ ऐसी ट्रिक भी बताता हूँ ताकि आपका जो काम है वो आसान हो जाए। तो यहाँ पर मैं वापस आ चुका हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो कैनवा है, यहाँ पर मैंने इसको ओपन कर लिया है। अब यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल आपको 10 मिनट का यहाँ पर टाइम मिलेगा। आप 10 मिनट से ज़्यादा यहाँ पर ai voice को आप जनरेट नहीं कर पाओगे। यहाँ पे आपको टोटल 10 मिनट यहाँ पर मिलता है, क्योंकि ये जो मर्फ ए आई है इसी के साथ जो है वो कैनवा ने मर्ज करके ये जो यहाँ पर एप्लीकेशन इसके अंदर लॉन्च किया है, तो इसी की मदद से आप ai voice को जनरेट करते हो। तो इसके लिए यहाँ पर आपको टोटल 10 मिनट मिलता है, जिसमें से मैंने 2 मिनट यहाँ पर इस्तेमाल कर लिया है। लेकिन जैसे कि मैंने elevenlabs का एक आपको ट्रिक बताया था, अनलिमिटेड आप कैसे ai voice को जनरेट कर सकते हो, उसका वीडियो भी मेरी चैनल पर आपको मिल जाएगा। इसी तरह से इसका भी मैं आपको ट्रिक बताने वाला हूँ, लेकिन अभी नहीं, एक हफ्ता या 10 दिन आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, उसके बाद मैं आपको ट्रिक बताऊंगा। तो इसके लिए अगर आप चाहो तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और ये वीडियो अगर ये पसंद आता है तो इसको आप लाइक भी कर सकते हो। और इसी तरह से और भी अगर आप वीडियोज़ देखना चाहते हो तो मेरी चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखिए ताकि इस तरह के वीडियोज़ आपको मिलते रहें।
तो ये जो मैंने आपको आज तरीका बताया कि कैनवा पर आप किस तरह से ai voice को जनरेट कर सकते हैं, इसके बारे में अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया, कुछ पूछना है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि मर्फ एआई को यहाँ पर आप कैसे यहाँ पर लेके आएंगे, तो इसके लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले जब आप कैनवा को ओपन करोगे, जैसे कि यहाँ पर सबसे पहले आप जब साइन अप करोगे और उसके बाद साइन इन कर लोगे तो इस तरह का पेज आपके सामने आएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर मैजिक स्टूडियो पर जाना है और यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आपको आना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारी एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाएगी, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं DID करके हो गया और मर्फ एआई करके हो गया। तो इसके ऊपर आपको सिंपली एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो नीचे वाला ऑप्शन है यूज़ इन न्यू डिज़ाइन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं वीडियो का ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर एक बार आपको क्लिक करना है। अब जब फर्स्ट टाइम करोगे तो ये वाला पेज नहीं आएगा, आपको इसके लिए साइनअप करना पड़ेगा मर्फ एआई पर। तो इसकी जगह पे एक साइनअप वाला पेज आएगा, उसको आपको साइनअप करना है। साइनअप करने के बाद आप साइन इन कर लेना, आप अपने गूगल अकाउंट से साइनअप कर सकते हो और साइन इन भी कर सकते हो। साइनअप जब आप कर लोगे तो उसके बाद साइन इन करने के लिए पूछेगा, ये जो यहाँ पर पेज आ रहा है मर्फ एआई का, इसकी जगह पर यहाँ पर साइन इन करने के लिए पूछेगा। उसके बाद जब आप साइन इन कर लोगे तो ये मर्फ एआई यहाँ पर आ जाएगा। इसी तरह से ये जो मैजिक मीडिया है इसको भी मैंने इसी तरह से यहाँ पर ऐड किया है और ये जो नीचे की तरफ आपको जितनी भी एप्लीकेशन नज़र आ रही होगी सबको मैंने इसी तरह से ऐड किया है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। I hope जो मैंने आपको बताया वो सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी और कुछ भी अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है, कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चलिए मैं आपको मिलता हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।